हाय फ्रेंड्स, मैं उपेंद्र कुमार पांडे, आप देख रहे हैं PANDIT UPENDRA STUDY CLASSES में। गाइस, मैं जैसा कि आप लोग को Theory of Machine के थर्ड वाले चैप्टर के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट Numerical के बारे में नेक्स्ट क्लासेस में बात किया था, आज का आपको यहाँ पे Gyroscop के Numerical के बेस में कुछ ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट Numerical बताऊंगा जो आपको एग्जाम के बेस पे काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। ठीक है, तो चलिए जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, फर्स्ट वाला क्वेश्चन क्या कहता है आपका, पानी के जहाज पानी के जहाज से टरबाइन रोटर का द्रव्यमान 7.8 टन तथा उसकी घूर्णन त्रिज्या कितना दी गई है, तो 0.6 मीटर दी गई है। वहीं पे आपका द्रव्यमान कितना दिया गया है, तो 7.8 टन दिया गया है। आगे बात करें, यहाँ 200 आरपीएम यानी कहने का मतलब जो 200 आरपीएम दक्षिणावर्त घूमता है, जब इससे जहाज के पिछले भाग से देखा जाता है तो Gyroscop बल युग्म ज्ञात कीजिए। ठीक है, यदि जहाज 100 किलोमीटर प्रति हावर्स के वेग से चलता है तो 80 मीटर त्रिज्या के वक्र पर बाईं तरफ घूमता है। यानी कहने का मतलब है जो आपको Gyroscop का नियम क्या कहता है, Gyroscop बल युग्म आपको ज्ञात करना है। तो चलिए हम सारी वैल्यू को क्या करेंगे, स्टेप बाय स्टेप लिखेंगे कि हमें क्या कुछ क्वेश्चन में दिया गया है। तो लिखेंगे आपको दिया है, अब क्या दिया गया है आपको एक एक स्टेप बाय स्टेप देखना है। यानी यम बराबर कितना दिया गया आपका, तो यम बराबर 7.8 टन दिया गया। ठीक है, किसमें दिया गया आपका, टन में दिया गया है। अब आपको केजी में से कन्वर्ट करना है तो यम बराबर कितना हो जाएगा आपका, यम बराबर 7800 केजी। ठीक है, यानी क्या करेंगे हम, क्या करेंगे यहाँ पे 1000 से क्या करेंगे हम गुणा करवा देंगे और गुणा करवा देंगे आपका केजी में ये वैल्यू आ जाएगी। अब नेक्स्ट बात करें वहीं पे तो आपको के बराबर कितना दिया गया है, यानी क्या करते हैं घूर्णन त्रिज्या को किससे डिनोट करते हैं आपको, तो यहाँ पे के बराबर 0.6 मीटर में दिया गया। ठीक है, यहाँ पे हम मीटर में डिनोट कर लेंगे। अब वहीं पे आपको एन बराबर दिया गया है 200 आरपीएम, तो एन बराबर कितना दिया गया आपका 200 यानी सॉरी 2000 आरपीएम दिया गया है कि नहीं दिया गया, आरपीएम 2000 दिया गया है। आगे बात करें तो आपको कौन सी वैल्यू दी गई है, आपको जहाज का किलोमीटर यानी जो वेग है v बराबर कितना दिया गया आपका, v बराबर 100 किलोमीटर प्रति हावर्स के वेग पे कितना दिया गया आपका, हावर्स के वेग में। यहाँ पे मीटर प्रति सेकंड के बेस पे हम ज्ञात करेंगे तो मीटर प्रति सेकंड के बेस पे आपका क्या हो जाएगा, कितना हो जाएगा आपका, तो यहाँ पे b बराबर कितना हो जाएगा आपका seventy twenty seven point eight metre प्रति सेकंड में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, आपको v की वैल्यू किस में आ गई, आ, मीटर प्रति सेकंड में, किलोमीटर में प्रति हावर्स में था। ठीक है, तो एक हावर्स में कितने मिनट, मतलब कहने का मतलब जो आपका मिनट में कन्वर्ट कर लिया जाएगा, मिनट को क्या करेंगे हम सेकंड में कन्वर्ट करेंगे, फिर उसके बाद भाग कर देंगे तो आपका ये इतना वैल्यू आ गई। ठीक है, अब आगे क्या दिया जा रहा है, अस्सी एम एम त्रिज्या यानी किसकी वैल्यू दी गई है, आर बराबर कितना दिया गया आपको 80 कितना मीटर में दिया गया। ठीक है, आर बराबर कितना दिया गया आपको, मीटर में दिया गया। अब आपको ज्ञात क्या करना है, ज्ञात क्या करना है, Gyroscop बल युग्म ज्ञात करना। तो इसका फार्मूला क्या होता है, सबसे पहले हमें फार्मूला पता होना चाहिए।
तो इसका फार्मूला क्या होता है आपको, सी बराबर, जैसा कि आप लोग को उस दिन बताया गया था, सी बराबर I into omega into omega P, ठीक है। ये किसका फार्मूला होता है, तो Gyroscop बलयुग्म का फार्मूला होता है, ठीक है। अब आपको कौन कौन सी वैल्यू दी गई है, ना तो आपको आई की वैल्यू दी गई है, ना तो आपको ओमेगा की वैल्यू दी गई है, ना आपको ओमेगा पी की वैल्यू ज्ञात करनी है दी गई है। तो आपको सारी वैल्यू क्या करना है, आपको ज्ञात करना है। तो आई का फार्मूला क्या होता है, जैसा कि आप लोग को पढ़ाया गया था, तो आई बराबर क्या बताया गया था, आई बराबर आई बराबर यम के स्क्वायर, ठीक है। आपको यही तो बताया गया था, आई बराबर कितना होता था आपका, I am square, यानी आई बराबर I am के स्क्वायर बताया गया था। यही तो बताया गया था उस दिन फार्मूला जब पढ़ाया जा रहा था Gyroscop वाला पार्ट, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, आई बराबर आपको ज्ञात करना है, तो आई बराबर यम की वैल्यू कितनी दी गई है, तो यम की value seven point seventy eight seventy eight double zero, ठीक है। और वहीं पे के की वैल्यू कितनी दी गई है, तो zero point six, zero point six का कितना हो जाएगा स्क्वायर। जब आपको सॉल्व करेंगे तो आई बराबर आपका कितना आ जाएगा यहाँ पे two eight zero eight kilogram प्रति मीटर स्क्वायर, ठीक है। कितने आ जाएगा, किलोग्राम मीटर स्क्वायर में आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे प्रति मीटर स्क्वायर में आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आई की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, तो twenty eight point zero eight K G M square, ठीक है, प्रति एम एम स्क्वायर में आ गए, ठीक है। आगे बात करें, वहीं पे आपको यहाँ पे आई की वैल्यू ज्ञात हो गई। अब आपको ओमेगा की वैल्यू ज्ञात करनी है और ओमेगा पी की वैल्यू ज्ञात करनी है। चलिए इसका फार्मूला क्या होता है आप देखेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको ओमेगा बराबर क्या बताया गया था, ओमेगा बराबर क्या बताया गया था, टू पाई एन, ठीक है, इंटू एन अपॉन कितना बताया गया था, साठ, ठीक है, यही तो बताया गया था फार्मूला ओमेगा बराबर। तो ओमेगा बराबर टू पाई वैसे रख देंगे, पाई की वैल्यू वैसे रख दीजिए, और एन बराबर आपको कितना दिया गया है, एन बराबर कितना दिया गया, दो हज़ार, ठीक है। क्या करेंगे हम दो हज़ार से गुणा करवा देंगे और अपॉन कितना हो जाएगा साठ, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल। जब ओमेगा बराबर कितना हो जाएगा, जो आपका फाइनल आंसर आने वाला है, यानी ओमेगा बराबर कितना आ जाएगा, जब इसे सॉल्व करेंगे तो दो सौ नौ पॉइंट फोर फोर रेडियन प्रति सेकेंड में आ जाएगा, ठीक है। यानी आपको ओमेगा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आ गई तो दो सौ नौ पॉइंट फोर फोर रेडियन प्रति सेकंड में आ गई। अब आपको किसकी वैल्यू ज्ञात करनी है, तो ओमेगा पी की वैल्यू ज्ञात करनी है। चलिए इसका फार्मूला क्या होता है, तो यहाँ पे आपको ओमेगा पी बराबर क्या बताया गया था, ओमेगा, ओमेगा पी बराबर क्या बताया गया था, we upon are, ठीक है, यही तो बताया गया था आपको। यहाँ पे जब यहाँ पे क्या बताया गया था, Gyroscop बल युग्म पढ़ाया जा रहा था, Gyroscop क्या होता है, तो यहाँ पे आई बराबर भी बताया गया था, डब्ल्यू पी बराबर बताया गया था और ओमेगा बी पी बराबर बताया गया था, यानी सारी वैल्यू आपको स्टेप बाय स्टेप बताया गया था, ठीक है। इसका क्या फार्मूला, अब आपको फार्मूला सभी चीज़ों को याद करना है। यहाँ पे क्या होने से वैल्यू याद करनी है, जायरो, Gyroscop बल युग्म ज्ञात करने के लिए आपको आई की जरूरत पड़ेगी, ओमेगा पी की जरूरत पड़ेगी और ओमेगा बराबर सभी चीज़ों का अगर फार्मूला याद रहेगा आप तो कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करने में किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होने वाली है, ठीक है। तो ओमेगा पी बराबर क्या होता है आपका बी अपॉन are, और बी की वैल्यू कितनी दी गई ट्वेंटी सेवन पॉइंट एट मीटर प्रति सेकेंड, और आर बराबर कितना दिया गया है अस्सी एम एम में दिया गया, ठीक है। यहाँ पे अब आपको क्या हो जाएगा, डब्लू पी बराबर वी बराबर कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन पॉइंट एट, क्या हो जाएगा, आर बराबर कितना दिया गया अस्सी, ठीक है। जब इसे सॉल्व करेंगे यानी भाग करेंगे तो जो इसका फाइनल आंसर आने वाला है zero point three four seven five radian प्रति सेकंड में आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपका जो ओमेगा पी बराबर कितना आ गया तो zero point three four seven five radian प्रति सेकंड में आ गया, ठीक है। अब आपको सारी वैल्यू स्टेप बाय स्टेप ज्ञात हो गई। चलिए हम रख देंगे यहाँ पे जो आपका Gyroscop बल युग्म का फार्मूला के बीच पे। तो आपको सी बराबर क्या होता है, I into omega into omega P, ठीक है। चलिए हम रखेंगे यहाँ पे आई की वैल्यू कितनी दी गई है आपको, तो अट्ठाईस जीरो कितना दिया गया, अट्ठाईस जीरो आठ इंटू आप देखेंगे ओमेगा की वैल्यू, ओमेगा की वैल्यू कितनी दी गई है दो सौ नौ पॉइंट फोर फोर, ठीक है। और क्या है आपका इंटू अब ओमेगा पी की वैल्यू कितनी दी गई है तो zero point zero point three four seven five दी गई है, ठीक है। जब इसे हम क्या करेंगे गुणा करवाएंगे, जब इसे हम क्या करेंगे इसे गुणा करवाएंगे तो जो आपका समथिंग में आपका जो फाइनल आंसर आने वाला है यानी सी बराबर आपका जो फाइनल आंसर आने वाला है गाइस में, जैसा कि आप लोग को बता दूं कि बीस चालीस तिरालीस और कितना आ जाएगा sixty seven point six three six three two, ठीक है। किस में आएगा आपका न्यूटन प्रति न्यूटन मीटर में आएगा, ठीक है। किस में आएगा आपका न्यूटन मीटर में आएगा। किस में, जब इसे हम गुणा करवाएंगे तो किस में आ जाएगा आपका न्यूटन मीटर में आ जाएगा। अब आपको न्यूटन, अ, किस में कन्वर्ट करना है, किलो न्यूटन मीटर में कन्वर्ट करना है, ठीक है। किस में कन्वर्ट करना है तो किलो न्यूटन मीटर में कन्वर्ट करना है। तो आपका जो सी बराबर कितना हो जाएगा दो सौ चार point three six seven kilo newton प्रति मीटर में आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपका किस में आ गया आंसर, जो फाइनल आंसर आ गया दो सौ चार point three seven six kilo newton प्रति मीटर में आ गया, ठीक है। I hope guys यहाँ पे आपको जो फर्स्ट वाला क्वेश्चन था एकदम इजी ढंग से समझ में होगा। यहाँ पे सारी चीज़ों को क्या करना है, पहले आपको फार्मूला लिख लेना है और फार्मूला निकालने के बाद सभी चीज़ों का फार्मूला के बेस पे जो भी मान दिया गया है वो मान रख देंगे और रखने के बाद जो आपका फाइनल आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब वहीं पे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, फर्स्ट क्वेश्चन सेकंड वाला क्वेश्चन क्या बताया जाता है, निम्न आंकड़ों के लिए आई सी इंजन पर जड़त्व बल ज्ञात कीजिए, ठीक है। जो आपका जड़त्व बल ज्ञात करना है आपको, यहाँ पे आपका दो क्वेश्चन बनेगा, कौन कौन सा, एक ग्राफीय विधि से और एक क्या है आपका वैश्लेषिक विधि से, ठीक है। आपका दो क्वेश्चन बनेगा यहाँ पे। तो ये आपको दिया कितना गया है आपका बोर यानी डी बराबर कितना दिया गया तो zero point seven one two centimetre में दिया गया। स्ट्रोक बराबर कितना दिया गया है, स्ट्रोक की लंबाई कितनी दी गई आपको यहाँ पे यल बराबर कितना दिया गया जीरो पॉइंट टू मीटर में दिया गया। और इंजन स्पीड, इंजन स्पीड किससे डिनोट करते हैं तो आपको पता ही होगा किससे डिनोट करते हैं, आपको एन से डिनोट करते हैं। तो एन बराबर कितना दिया गया आप पाँच सौ आर पी एम में दिया गया है। और संयोजक दंड की लंबाई कितनी दी गई यानी स्मॉल एल के बराबर कितना दिया गया आपको जीरो पॉइंट फोर मीटर में दिया गया, ठीक है।
आगे बात करें तो टी डी सी से थीटा कोण, जो थीटा बराबर कितना दिया गया आपको 60 डिग्री सेल्सियस और पश्चात गति पर करने वाला जो द्रव्यमान बराबर दिया गया आपका 118 के जी दिया गया, ठीक है, यानी 180 किलोग्राम दिया गया, ठीक है। चलिए हम रख लेंगे यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप क्या करेंगे, आपको जितने वैल्यू दी गई है तो डी बराबर कितना दिया गया आपको, डी बराबर कितना दिया गया zero point one seven two दिया गया है और यल बराबर कितना दिया गया तो 0.2 मीटर में दिया गया है और एन बराबर कितना दिया गया आपका 500 आर पी एम में दिया गया है और स्मॉल यल बराबर कितना दिया गया तो 0.4 मीटर में दिया गया, ठीक है। और थीटा बराबर कितना दिया गया आपका 60 डिग्री सेल्सियस और वहीं पे जो आपका एम आर बराबर कितना दिया गया आपका 180 किलोग्राम में दिया गया, ठीक है। अब आपको ज्ञात क्या करना है, आपको ज्ञात क्या करना है एक ग्राफीय विधि से, क्या विधि से ज्ञात करना है आपको, एक ग्राफीय विधि से, ठीक है, कौन सी विधि से, एक ग्राफीय विधि से, और आपको दूसरी वाली वैल्यू ज्ञात करनी है। इसका फार्मूला क्या होता है, जैसा कि आप लोग को ग्राफीय विधि का फार्मूला क्या बताया गया था, F one is equal M R into A R, ठीक है, आपका ये फार्मूला होता है ग्राफीय विधि से। और वहीं पे आपका जो बताया गया था वैश्लेषिक विधि से, क्या बताया गया था आपका यहाँ पे वैश्लेषिक विधि से, ठीक है, आपको इतना इसका फार्मूला क्या बताया गया था आपको, यहाँ पे सभी चीज़ों को फार्मूला याद होना चाहिए, ठीक है। इसका फार्मूला क्या बताया गया था, F one is equal M R into omega square R bracket में cos theta plus cos two theta upon N, ठीक है। इसका फार्मूला यह है ग्राफीय विधि से फार्मूला यानी जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करना है आपको, और एक वैश्लेषिक विधि से जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करना है। और इसका फार्मूला क्या बताया था, M R into A R, और वहीं पे आपको पी एफ वन बराबर M R into omega square into R into cos theta cos theta plus cos two theta upon N, ठीक है। अब आपको ज्ञात क्या करना है, एम आर की वैल्यू आपको पता है और वहीं पे ए आर की वैल्यू ज्ञात करनी है, ठीक है। अब ए आर बराबर आपका फार्मूला क्या होता है, क्या बताया गया था, ए आर बराबर आपको फार्मूला क्या बताया गया था, तो यहाँ पे आपको omega square into O N बराबर बताया गया था। क्या बताया गया था, ए आर बराबर क्या बताया गया था आपका formula omega square into O N. अब आपको ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू ज्ञात करनी है तो ओमेगा बराबर क्या बताया गया था आपका formula two pi, two pi N upon साठ, यही तो बताया गया था फार्मूला। यही फार्मूला आपको कई बार मैंने रिपीट भी किया। तो यहाँ पे आपको टू पाई और एन बराबर कितना दिया गया आपका 500 आर पी एम, तो 500 क्या करेंगे हम गुणा करवा देंगे अपॉन साठ, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल। जब इसका जो फार्मूला आंसर आने वाला यानी भाग करेंगे, जो आपका फाइनल आंसर कितना आएगा 52.4 रेडियन प्रति सेकंड में आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको किसकी वैल्यू आ गई, तो ओमेगा की वैल्यू याद हो गई। अब आपको ओ एन बराबर कितना दिया गया है, तो ओ एन आपका फिगर बनेगा, किस बेस से बनेगा आपका, एक आपका फिगर इस प्रकार से बनेगा और वहीं पे आपका जो दूसरा फिगर आपका बनेगा इस प्रकार से बनेगा और यहाँ से यहाँ तक कुछ आपका एंगल बन रहा है कि नहीं बन रहा है, ठीक है। अब यहाँ से आपका एंगल कुछ बनेगा इस प्रकार से, ठीक है। तो यहाँ से ये तो आपका थीटा है और यहाँ से आपका डिस्टेंस मान लिया गया ओ और यहाँ से डिस्टेंस मान लिया गया एन, तो यहाँ से यहाँ तक की बीच की दूरी कितनी हो जाएगी, ओ एन बराबर आपको दिया रहेगा, ओ एन बराबर कितना दिया गया आपका फिगर के माध्यम से, तो ओ एन बराबर कितना दिया जाएगा आपको zero point zero three eight दिया रहेगा, ठीक है। किस में दिया रहेगा तो मीटर में दिया गया रहेगा, ठीक है। आपको किसमें दिया रहेगा आपका, तो मीटर में दिया गया रहेगा, ठीक है। ओ एन की डिस्टेंस कितनी हो जाएगी आपकी zero point zero three eight metre में हो गई, ठीक है। अब क्या करेंगे, ए आर का फार्मूला, ए आर की वैल्यू निकाल लेंगे कि नहीं निकाल लेंगे। अब ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू, ओमेगा की वैल्यू पता है आपको 52.4, क्या करेंगे स्क्वायर कर देंगे और ओ एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी 0.038, ठीक है। जब आपको ए आर की वैल्यू ज्ञात करनी होगी तो यहाँ पे क्या करेंगे, हम इसे गुणा करवा देंगे और जो आपका फाइनल आंसर रहने वाला है, यानी क्या करेंगे हम ए आर की वैल्यू ज्ञात कर लेंगे तो ए आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी एक सौ चार पॉइंट कितना थ्री फोर मीटर प्रति सेकंड में आ जाएगा, ठीक है। आपको ए आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, ज्ञात हो जाएगी। अब ज्ञात कर सकते हैं हम ग्राफीय विधि से, ठीक है। एक विधि से तो ज्ञात कर ही सकते हैं। तो एफ वन बराबर क्या हो जाएगा आपका, चलिए हम क्या करेंगे इसी फार्मूला में रख देंगे। एम आर बराबर आपको दिया गया है, एम आर बराबर कितना दिया गया है 180, ठीक है। एफ वन बराबर क्या हो जाएगा आपका, एम आर कितना दिया गया 180 और इंटू एक सौ चार, एक सौ चार पॉइंट थ्री फोर, ठीक है। जब इसमें गुणा करवाएंगे जो आपको फाइनल आंसर आने वाला है कितना आ जाएगा आपका, तो one eight seven eight zero newton में आ जाएगा, ठीक है। किस में आ जाएगा आपका, तो न्यूटन में आ जाएगा, ठीक है। किस में करेंगे आपको यहाँ पे जिसकी वैल्यू का ज्ञात करेंगे आपको किलो न्यूटन में ज्ञात करना है। जब आपको किलो न्यूटन में हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, A one eight seven eight kilo newton में आ जाएगा। किस में आ जाएगा आपका, तो जो ग्राफीय विधि से आपका जो जड़त्व आघूर्ण जड़त्व बल निकला कितना आ गया, यानी एफ वन बराबर कितना हो जाएगा one eight seven eight kilo newton, ठीक है। ये किस कौन सी विधि से आ गया आपका, तो ग्राफीय विधि से। अब वहीं पे नेक्स्ट बात करें तो वैश्लेषिक विधि से जड़त्व बल ज्ञात किया जाएगा तो आपको एम आर बराबर रखा जाएगा, तो आर की वैल्यू ज्ञात करनी पड़ेगी। सबसे पहले क्या ज्ञात करना पड़ेगा, तो आर, आर बराबर क्या बताया गया था फार्मूला, आर बराबर, आर बराबर क्या बताया गया था, एल बाय टू, ठीक है। यल का फॉर यल का बराबर कितना दिया गया आपका 0.2 मीटर, ठीक है, 0.2 मीटर अपॉन टू। जब इसे भाग करेंगे तो यानी आर बराबर कितना आ जाएगा 0.1, ठीक है, कितना आ जाएगा 0.1 आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे इसमें जो फार्मूला होता है फार्मूला के बेस पे रख देंगे, यानी एफ टू बराबर क्या हो जाएगा, एफ टू बराबर एम आर की वैल्यू कितनी दी गई एक सौ अस्सी एक बार हम फार्मूला रख देंगे, यहाँ पे फार्मूला दिया गया आपको F O R M R into omega square into R cos theta plus cos two theta upon N, ठीक है, यही याद करें करेंगे, ठीक है। अब आपको ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू और ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू यानी ओमेगा की वैल्यू कितनी दी गई है तो 52.4, ठीक है। क्या करेंगे 52.4 का होल स्क्वायर कर देंगे और इंटू आर की वैल्यू कितनी दी गई आपको, यहाँ पे जस्ट मैंने तुरंत निकाला 0.1, ठीक है। क्या करेंगे 0.1 और इंटू क्या कर दिया गया, आगे बात करें तो कॉस थीटा ब्रैकेट में लिखेंगे और कॉस, अब थीटा की वैल्यू कितनी दी गई थी आपको, तो यहाँ पे 60 डिग्री सेल्सियस रख देंगे, क्या हो जाएगा आपका 60 डिग्री सेल्सियस प्लस क्या आगे बताया गया था कॉस टू थीटा, अब थीटा की वैल्यू कितनी दी जाएगी 60, ठीक है, अपॉन एन की वैल्यू कितनी दी गई थी, तो एन की वैल्यू कितनी दी गई है तो 500 आरपीएम, ठीक है, रख देंगे, रख देंगे आपको 500 आरपीएम। आगे जब सॉल्व करेंगे तो एफ टू बराबर कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी इंटू fifty two point four का स्क्वायर इंटू जीरो पॉइंट वन और कॉस साठ डिग्री सेल्सियस प्लस कितना हो जाएगा कॉस कितना हो जाएगा 120 डिग्री सेल्सियस अपॉन 500, ठीक है, यही तो होगा। जब इसे हम सॉल्व करेंगे, जब इसे क्या करेंगे हम जब सॉल्व करेंगे तो जो आपका एफ टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यानी एफ टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी one eight five three zero newton में आ जाएगा, ठीक है। किस में आ जाएगा आपका, तो न्यूटन में आ जाएगा। अब इसमें किस में कन्वर्ट करना आपको, तो किलो न्यूटन में कन्वर्ट करना है, तो एफ टू बराबर कितना हो जाएगा आपका one eight point five three kilo newton में आ जाएगा, ठीक है। किस में आ जाएगा आपका, तो किलो न्यूटन में आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे किस प्रकार से आएगा, 1000 से भाग कर देंगे, किस में आ जाएगा आपका, किलो न्यूटन में आ जाएगा, ठीक है। आपको क्लियर हो गया ना। अब न्यूटन में है, इसको किलो न्यूटन में कन्वर्ट करना है तो आपको क्या करेंगे, इसमें वैल्यूज क्या करेंगे, 1000 से भाग कर देंगे। 1000 से भाग करने के बाद आपका किस में आ जाएगा, आपका किलो न्यूटन में आ जाएगा, ठीक है। आई होप गाइस आपको सेकंड वाला क्वेश्चन भी एकदम इजी ढंग से समझ में आया होगा। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगे हो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।